सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को और साथी साथ बेल आइकॉन को दबाईए लेटरस्ट वीडियो अपडेट सबसे पहले पाने के लिए हलो दोस्तो स्वागत है फिर से एक बार मेरे इस यूट्यूब चैनल में आप देख रहे है नो नेम उनली है तो आज हम देखेंगे हैं एक शी स्थी पोल डिप्लोम आ का फॉर्म कैसे फिल करना है जिसके अंदर डिफार्मसी अलेइख हो टेल मैनेजमेंट यह कूरस आते हैं यहां पर यह ऑ्फिशल वेप साइट है डी टी की नहापर एच सी पोस्ट डिपलोमा एडमिशन स्थी करना होंगा उसके बाद आ चेसी मार्क शिट फिल करना है उसके बाद फादर नेम, मदर नेम, जेंडर, डेट ओव बर्थ, यहाँ पर रिलिजन, रिजन, उसके बाद यहाँ पर मदर टंग डालना है, यहाँ पर एनिवल सैमली इंकम, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर अधार नमबर क्लिक करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एड्रेस डालना है, एड्रेस, उसके बाद यहाँ पर स्टेट, डिस्टिक, तालुका, विलेज, उसके बाद पिन कोड, टेलिफोन नमबर आपके पास है तो डालना है, यहाँ फिर नहीं भी डाल सकते हैं, माई डोटर ज़रूरी है उसके बाद यहां पर जो है आपको security question दालना है कुछ भी और आपका answer भी आप save कर सकते हैं यहां पर security question के option दिये गए है इन में से आप कोई भी एक choose कर सकते हैं okay उसके बाद यहां पर आपको password अपना बनाना है password के कुछ rules है जो आपको follow करने है password must be 8 to 13 character मतलब 8 character से 13 character के बीच में आपका password होना चाहिए उसके अंदर एक capital letter at least one capital letter small letter at least one या फिर number एक होना चाहिए अंदर और special की का भी अंदर उपियोग होना चाहिए उसके बाद यहां पर आपको password से करना है यहां पर नीचे qr code दिया है वो भी से वो भी दालना है उसके बाद यहां पर आपका OTP आ चुका है आपके mobile number पर और email id पर इसके बाद हम यहां देखेंगे मैं अपना OTP दालता हूं ठीक है वीडियो को pause कर रहा हूं ओके यहां पर मैंने अपना OTP दाल दिया है उसके बाद यहां पर verify OTP कर देंगे यहां पर आपकी application ID आ चुकी है इस application ID को आपको save करना है ओके यह आप note down करके भी ले सकते हैं मैं यहां पर अपनी copy कर देता हूं application ID ओके अभी यहां पर आपका application complete नहीं हुआ है इसके बाद आपको फिर से sign in करना होंगा यहां पर आपकी application ID दालना होंगी उसके बाद यहां पर आपको अपना password दालना होंगा ओके sign in यहां पर sign in कर देंगे हम फिर से एक बार OTP पुछा जाएंगा यहां पर फिर से एक बार आपको OTP टाइप करना है ठीक है माने यहां पर अपना दूसरी बार OTP टाइप कर दिया है उसको verify करना है उसके बाद आपको यहां पर form पूरी तरह से fill करना है ओके यहां पर आप देख सकते हैं feeling registration detail complete उसके बाद यहां पर आपको feeling course detail करना है यहां पर आपको course select करना है hotel management pharmacy surface coating technology यह तीन में से कोई भी एक choose करना है आपको save and proceed यहां पर आपका यह जो eligibility requirement है यहां पर आपको बहुती carefully fill करना है यहां पर candidate passing from the from recognize you institute in maharashtra अगर आप महाराश्टरा में passing हुई है तो आप type a पे click कीजिए यहां पर आपका यह जो question है इसके हिसाब से देखकर आपको select करना है okay मैं यहां पर type a पे click कर रहा हूं आप carefully fill कीजिए यह बहुत important है उसके बाद यहां पर नीचे save and proceed पे click करना है उसके बाद यहां पर candidate select district from candidates passed भी है आपको आप किस district में से पास की है आपकी hsc उसके उपर आपको यहां पर select करना है यहां पर उसके बाद तालू का select करना है आपकी hsc पास जिस district में हुए है आपके यहां पर तालू का select कर जिया है category उसके बाद पूछी जाएंगी category पर आपको click करना है okay यहां पर save and proceed फिर से एक बार उसके बाद यहां पर disability आपकी है या नहीं है नहीं है तो not applicable अगर है तो यहां पर जो भी option दिए उसके अंदर आप click कर दिए यहां पर इस parent defense personally अगर आपके parents एक सर्विसमेन है तो यहां पर आप select कर सकते option उसके बाद यहां पर यहां आर यू और फन ओके नो उसके बाद यहां पर are you belong from the minority candidate type मैं यहां पर एस कर दे यह कर देता हूं मानोरेटी से बिलॉंग करता हूं इसलिए ओके यहां पर लीग इस्विव मैनोरेटी और रिलीजियस मानोरेटी आप रिलीजियस मानोरेटी से क्लिक कर देंगे उसके बाद यहां पर select religion मानोरेटी के जितने भी रिलीजियन है वहां पर आ चुके उसके बाद यहां पर मैं अपने क्लिक कर दो हूं मुस्लिम रिलीजियस मानोरेटी कर दीजिये अगर आपका कोई कोशन हो तो नीचे कमेंट बॉक में जरूर पुछ लेना मैं आपको reply कर दूँगा ओके यहां पर SSC का board आपका किस board से अपने अपने SSC पास की थी ओके मैं यहां पर महराश्ट्रा स्टेट बॉर्ड आप इजूकेशन सेलेक्ट कर देता हूं पासिंग येर 2016 सीट नमबर भी दालना है आपको मैं अपना सीट नमबर दालता हूं यहां पर आपके अप्टेंड मार्क टोटल मार्क आपको अप्टेंड कितने हैं तो दालना है आपको मैं आपको टोटल मार्क अपने दाल देता हूं आपके परसंटेज 59 आटोमेटिक लिए आ चुका है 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 यहां पर है है मतलब आपने जहां टू एल क्लास पास की थी उसका कॉलेज नेम दालना है ओके मैं इस वीडियो को पास करता हूं यह ओके तो मैंने यहां पर अपने कॉलेज का नाम दाल दिया है उसके बाद यहां पर पासिंग येर आपका टुएल्ट का पासिंग येर टाइप करना है ओके यहाँ पर 2018 जून ओके यहाँ पर स्ट्रीम साइंस यहाँ पर जो आपका 12 का सीट नमबर है वो दालना है ओके यहाँ पर मैंने अपना 12 का सीट नमबर दाल दिया है यहाँ पर आपका नेम और मार्क शीट आफ 12 स्टेंडर तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर गेट एचेसी डेटा जैसे ही आप यहाँ पर आपका सीट नमबर और डेट आफ बर्ग और नेम दाल देंगे यहाँ पर गेट एचेसी डेटा पर क्लिक करना है ओके यहाँ पर आपका जो है एचेसी का जो रिसल्ट है आटोमेटिक जनरेट हो जाएंगा जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं आटोमेटिक फिल हो चुक हैं मेरे जिपने भी मार्क से सभी सब्चेक्ट के और परसंटेट ओके उसके बाद आपको यहाँ पर अगर आपका डेटा जनरेट नहीं होता है तो आपको यह सारी डीटेब्स फिल करनी हैं ओके उसके बाद फिर एक बार से वेंड प्रोसीड करना है मैं इस वीडियो को थोड़ा फास फॉरवड कर देता हूं आज क्योंकि आपका टाइम जादा वेस्ट ना हो इसलिए ओके तो यहाँ पर हमें अपना फोटो अपलोड करना है और फोटो की साइज जो है तो हंड्र के बी से जादी होनी चाहिए और साइज देखे तो हम 3.5 cm वीट में होनी चाहिए और हाइट में जो है तो 4.5 cm होनी चाहिए जो इंस्ट्रक्शन है फोटो अपलोड करने के लिए हमें यह फॉलो करना बहुत ज़रूर है और हम यहाँ पर अपना फोटो अपलोड करेंगे और के इस वीडियो के हम दूसरे पार्ट में देखेंगे कि अपने डाकूमेंट कैसे अपलोड करना है ओके हाँथ यहाँ पर मैं اपना फॉटो अपलोड करता हूं। आपको यह फोटो अपलोड करने के बाद हमें जो है पेमेंट करना होंगा आप पेमेंट की फीज है 400 रुपीज ओपन कैटिगरी के लिए और häur testoster के लिए कुछ वहरी हो सकती है उसके बाद हम जो है तो यह फोटो अपलोड कर रहे है जो फोटो की साइस 100 robots से कम होनी चाहिए और 100kyky कम होनी चाहिए और 3—4K बिसे जादी होनी चाहिए ओके यहां पर अपडोड वू नया टैप खुलेंगा उसके उपर हम देखेंगे यहां पर नया टैप खुल चुका है उसके बाद सेव एंड प्रोसीड करेंगे उसके बाद हम देखेंगे यहां पर पेमेंट का ओप्शन आ जाएंगा पेमेंट मैं अभी नहीं कर रहा हूं उसके बाद मैं पेमेंट करने के बाद आपके लिए एक नया वीडियो बनाऊंगा ओके ठैंक्यू फॉर वाचिंग मा वीडियो और प्लीज सब्स्राइब फॉर मोर वीडियो